नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों, आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है पितृ पक्ष या श्राद्ध पक्ष शुरू होने वाला है। इस समय पर काफ़ी लोग जो है पितृ दोष के निवारण के लिए पूजा पाठ करते हैं। कई लोग जो है इस पर काफ़ी रुपया खर्च भी कर देते हैं, परंतु आपको सबसे पहले ये समझना होगा कि पितृ दोष के क्या लक्षण होते हैं, किस प्रकार से हम जानें कि हमारे जीवन में क्या सचमुच पितृ दोष की समस्या है या केवल जो है हमें भ्रम में डाला जा रहा है। पितृदोष के किस प्रकार के लक्षण होते हैं, केवल घर पर ही रहकर आप जो है इनका निवारण किस प्रकार से कर सकते हैं या इनकी समस्याओं के लिए आप जो है किस प्रकार से आगे कदम बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले आपको समझना होगा जो पितृदोष है ये कोई दोष नहीं है। सरल भाषा में अगर इसे समझा जाए तो आप अपने ऊपर लेकर देखें इसे कि क्या आप अपने जीवन में अगर आपके पुत्र पौत्र होते हैं या आपके कन्या के पुत्र या उनकी कन्या होती है तो आप उनके जीवन में किसी भी प्रकार का कष्ट उन्हें देंगे नहीं। तो इसी प्रकार से हमारे जो पितृ होते हैं वो हमें कष्ट नहीं देते हैं, केवल हमें जो है याद दिलाते हैं कि हमें उन्हें जो है याद करना है या हमें उनके निमित्त जो है पूजा पाठ या जो भी पूजा पाठ छोटी मोटी बनती है वो करनी है। अगर आप अपने जीवन में अपने पितरों को सदैव याद रखेंगे या उनके नाम से दान करते रहेंगे या उनके नाम से एक दीपक भी घर पर जला देंगे तो आपके जीवन में आपको कोई भी पितृदोष परेशान नहीं करता है। पितृदोष की समस्या जो है कुंडली में देखकर आसानी से जानी जा सकती है। पितृदोष कैसे लगता है तो आपको इसे जानना होगा कि आप जो है आपका कोई कर्म नहीं है इसमें जो आपको पितृदोष लगा है। ये कर्म होते हैं हमारे पूर्वज जो होते हैं या जो हमारे पुराने सगे संबंधी होते हैं जिनके कुटुंब में हमने जन्म लिया है, किन्हीं कारणों से अगर उन्होंने अपने जीवन में पूजा पाठ पर ध्यान नहीं दिया होता है या उन्होंने अपने जीवन में उस प्रकार से दान नहीं किया होता है या उन, उनको जो है मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती है, तो उनका उनकी जो आत्मा होती है वो स्वर्ग या नर्क जो लोग भी उन्हें मिलने होते हैं वो प्राप्त नहीं होते हैं तथा वो धरती पर ही जो है विचरते रहते हैं, जिसके कारण उन्हें मोक्ष लेने में तो प्रॉब्लम आती ही है, साथ ही साथ वो काफ़ी समय से भटकते रहते हैं। तो जब वो भटकते हैं तो ये दोष के रूप में आने वाली जो कुटुंब, जब हमारी संतान परंपरा बढ़ती है तो उन्हीं कुटुंब में जो भी व्यक्ति जन्म लेता है तो उसकी कुंडली में जो है ग्रहों की स्थिति ऐसी बनती है जो कि उन्हें दर्शाती है कि आपके परिवार में जो है आ, किसी सदस्य के कारण जो है आपको पितृदोष की समस्या का सामना करना पड़ रहा है। पितृदोष जो है आपके कर्मों के लिए नहीं मिलता है। पितृदोष जो है हमारे रिश्तेदार या हमारे पूर्वज जो होते हैं, मैंने जैसे कहा, उनकी पूजा पाठ या उनके उस समय पर आध्यात्म को ना करने के कारण, उन्हें मोक्ष ना मिलने के कारण, अगला जन्म प्राप्त नहीं होने के कारण जो है पितृदोष की समस्या आने वाली पीढ़ियों को जो है लगती है।
अब इसे हम दोष नहीं कहेंगे, ये केवल जो है पितरों के लिए पूजा होती है जो हमें करनी होती है, या उनके नाम का जो है थोड़ा सा हमें दान करना होता है, उन्हें याद करना होता है, जिससे कि इससे हमें छुटकारा प्राप्त हो सकता है। अब कुंडली में अगर आप देखते हैं, अगर आपको कोई ज्योतिष कहता है कि आपको पितृदोष की समस्या है, तो सबसे पहले आपको जो है ये जानना होगा कि ज्योतिष में कैसे बताया गया है। ज्योतिष में बताया गया है सूर्य को पिता का कारक माना गया है, सभी जानते हैं। मंगल को जो है रक्त का कारक माना गया है। अतः जब जन्म कुंडली में सूर्य या मंगल पाप प्रभाव में होता है तो पितृदोष का निर्माण होता है। इसी प्रकार जिस व्यक्ति की कुंडली में पितृदोष होता है उसके लिए श्राद्ध पक्ष का समय बहुत विशेष महत्व रखता है, क्योंकि इन 16 दिनों में पितृदोष निवारण उपाय करके पितृदोष की जो समस्या होती है या जो भी उससे आपको समस्याएं पैदा हो रही हैं उससे मुक्ति आवश्यक ही मिल जाती है और बहुत ही 100% जो है प्राप्त होती है। इसका मतलब पूरा निवारण आप इन दिनों में 16 दिनों में कर सकते हैं। जिन लोगों को पितृदोष होता है उन्हें कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। अब सबसे पहले हम लक्षण देख लेते हैं कि किस प्रकार के लक्षण होते हैं जो पितृदोष से ग्रस्त व्यक्ति में देखे जाते हैं। तो सबसे पहले भाइयों और बहनों, क्योंकि पितृदोष जो है पितरों के कारण लगता है, संतान परंपरा आगे बढ़ती है तो आगे लक्षण उनकी कुंडली में दिखाई देते हैं। तो हम जब इसे देखेंगे तो आप सदैव देखेंगे जिन लोगों की कुंडली में पितृदोष होता है उनके यहाँ संतान होने में काफ़ी समस्याएं आती हैं। कई बार जो है संतान आपको लगता है कि होने वाली है परंतु संतान नहीं हो पाती है, मिसकैरेज हो जाते हैं। किन्हीं भी वजहों से आपको डॉक्टरी कई इलाज बताए जाते हैं, आपको कई प्रकार के इसके लिए चीज़ें बताई जाती हैं, परंतु ये जो होता है ये पितृदोष का सबसे प्रमुख कारण होता है कि संतान परंपरा आगे बढ़ने में कठिनाई आना। ये जो संतान, क्योंकि कन्या जब होती है जब तक वो उसका विवाह नहीं होता है तब तक वो आपके कुटुंब की मानी जाती है, परंतु जब उसका विवाह हो जाता है तो दूसरे कुटुंब की हो जाती है। तो कन्याओं को संतान समस्या या जो पितृदोष की समस्या है विवाह के बाद देखनी नहीं मिलती है अगर उसके कुटुंब में पितृदोष की समस्या ना हो। परंतु अगर आपके जीवन में संतान परंपरा होने में या संतान प्राप्ति में कोई कोई भी तरीके की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको अपनी कुंडली में सूर्य और मंगल की स्थिति को दिखाना चाहिए और आपको पता करना चाहिए। पितृदोष होने के कारण लोग जो है धन की समस्या से सदैव ग्रस्त रहते हैं। आप देखेंगे कि धन हानि जो होगी, आप कोई बड़ा व्यापार कर रहे होंगे और अचानक चलता हुआ व्यापार जो है अचानक बंद होकर आपको जो है नुकसान हो जाएगा, यानी चलता व्यापार ही बंद हो जाएगा। ऐसी स्थितियाँ आ जाती हैं। नौकरी अच्छी खासी चल रही है, आपकी अच्छी पे मिल रही है, आपको आपको काफ़ी कुछ अच्छा प्राप्त हो रहा है उस जगह से, और अचानक ही आपकी नौकरी जो है किन्हीं वजहों से झगड़ा हो जाएगा, कोई लीगल मैटर फंस जाएगा या कोई कंप्लेन हो जाएगी और आपकी अचानक ही नौकरी जो है छूट जाएगी। जिन लोगों को पितृदोष होता है उनकी शादी होने पर भी काफ़ी समस्याओं का सामना उन्हें करना पड़ता है।
मनपसंद लड़का या लड़की नहीं प्राप्त होते हैं, या कुंडली में दोष पैदा हो जाते हैं, या कई बार जो है घर वाले राज़ी नहीं होते हैं, कई तरीके की समस्याएं होती हैं। और शादी अगर होती भी है तो शादी होते होते तक भी कई बार ऐसे झगड़े हो जाते हैं घर में, कुटुंब में, मतलब वातावरण जो है मन खराब कर देता है, ऐसा वातावरण आपके घर में देखने को मिलता है। घर परिवार में कभी ना कभी किसी ना किसी छोटी-छोटी बातों को लेकर झगड़ा बना रहता है। परिवार के सदस्यों में मन मुटाव हमेशा होता रहता है, कलेश की स्थितियां बहुत हो जाती हैं। खास तौर पर महिलाओं में जो है गुस्सा बहुत तीव्र गति से बढ़ता देखा गया है, क्योंकि यहाँ पर इसका कारण ये होता है जब पितृदोष की समस्या होती है। आगे मैं आपको और बताऊंगी कि उपाय कैसे करना है, तो आपको पहले ये समझना होगा, महिलाएं अधिकतर समय जो है अपना अपने घर में बिताती हैं। आप जॉब भी करती होंगी फिर भी आपका अधिकतर समय आपके किचन में, आपकी घर की साफ सफाई में, यानी पुरुषों की तुलना में महिलाएं जो है अधिक समय अपने घर में बिताती हैं। यहाँ की जो एनर्जीज होंगी, यहाँ के जो दोष होंगे, सबसे पहले महिला के जो व्यवहार होते हैं उसमें ही देखने को मिलते हैं। महिला अगर एकदम से चिढ़ जाती है, यानी वो बैठी हुई है, नॉर्मल बातें चल रही है, एकदम से गुस्सा आता है और झगड़े की स्थिति ऐसी हो जाती है कि परिवार में तीन चार दिन तक कलेश चलता है, या उसके दिल में जो है किसी को लेकर कोई बात नहीं रहेगी, परंतु उस समय पर उसका जो गुस्सा है वो शांत होने का नाम नहीं लेगा और गुस्सा जो है उसके चेहरे पर आपको बहुत तीव्र दिखाई देगा, उसकी आंखों में जो है वो तीव्रता दिखाई देगी उस गुस्से की। तो ये जो लक्षण होते हैं ये आपके पितरों के लक्षण होते हैं। वो आपको समय-समय पर ये बताते हैं कि आप अपने पितरों को याद करें। ये उन्हीं का गुस्सा होता है जो घर में रहने वाला सबसे ज़्यादा सदस्य अपना समय जो घर में बिताता है, उसी के गुस्से पर आपको ये जो है देखने को मिलेगा। अगर बच्चा आपका बहुत ज़्यादा गुस्सैल है, सुनता नहीं है, चिड़चिड़ करता है, या बहुत ज़्यादा गलत संगतों में पड़ गया है, कोर्ट कचहरी के मामले बहुत लग रहे हैं उसके, तब आपको जो है पितृदोष की समस्या को समझना होगा और ये समझना होगा कि आपके जो पितृ हैं या कुटुंब के जो पुराने व्यक्ति हैं उनके निमित्त आपको पूजा पाठ करवानी है, या उनके निमित्त आपको थोड़ा सा दान करना है, या घर में ऐसे कार्य करने हैं जिससे आपको पितृदोष की समस्या का जो है सामना ना करना पड़े। पितृदोष होने पर परिवार का कोई ना कोई सदस्य सदैव बीमार रहता है, मेडिकल खर्चे सदैव बने रहते हैं। पितृदोष होने पर लड़की के विवाह में खास तौर पर बहुत परेशानी हो, होती है, क्योंकि जैसे मैंने कहा कन्या विवाह करके दूसरे कुटुंब में जाती है, तो विवाह से पहले ही उसे इस दोष के कारण काफ़ी समय तक जो है विवाहित सुख प्राप्त नहीं होता है, उसके जीवन में उसको विवाह का सुख प्राप्त नहीं हो पाता है। मन चाहा वर नहीं मिलेगा या किन्हीं ना किन्हीं कारणों से विवाह में बहुत ज़्यादा देरी आएगी। पितृदोष होने पर राज्य की सेवा या नौकरी के अवसर आपके हाथ से बहुत जल्दी चले जाते हैं। आपको लगता है अब की बार हमें ये नौकरी प्राप्त हो जाएगी, इंटरव्यू क्लियर हो जाता है, परंतु केवल कुछ मार्क्स से या कुछ ऐसी बातों से जो है आपको नौकरी प्राप्त नहीं हो पाती है। अधिकारियों का कोप सदैव आप पर बना रहता है। पितृदोष होने पर सबसे पहले आप देखेंगे जो घर में सदस्य हैं उनके आत्मबल में बहुत कमी रहती है, वो निर्णय लेने में बहुत ज़्यादा उन्हें परेशानी का सामना करना पड़ता है। कई लोगों से सलाह लेंगे, कई लोगों से बातें करेंगे, कई लोगों से जो है सोच विचार करेंगे, उसके बाद भी जो कार्य है वो पूर्ण नहीं कर पाएंगे। और आपके घर के जो बच्चे होते हैं वो सबसे पहले जो है जो अवगुण वाले बच्चे होते हैं, यानी जो दुर्गुणी बच्चे होते हैं, जो सुनते नहीं हैं, जिन जिन्हें कई प्रकार के दोष होते हैं, जैसे उन्हें नशे की आदत होगी या उन्हें कई प्रकार के जैसे जुए सट्टे की आदत होगी, तो उनकी तरफ आपके घर के बच्चे जो है जाने लगेंगे। उनकी दोस्ती जो है ऐसे ही लोगों से होगी जिनके जो पाप ग्रह हैं ऑलरेडी ग्रस्त होंगे या पाप ग्रह बहुत ज़्यादा तीव्र होंगे। तो बच्चा जो है आपका उन्हीं संगीतों में जाएगा और उन्हीं के साथ दोस्ती करेगा, उन्हीं के साथ उसका उठना बैठना होगा और उन्हीं के साथ जो है एक तरीके से उसका जीवन का अधिकतर समय बीतने लगेगा। अब भाइयों और बहनों, आपने देख लिया कि वैवाहिक जीवन में किस प्रकार से प्रॉब्लम आती है, धन हानि किस प्रकार से होती है और आपने जो है डेली किस प्रकार से आप जान सकते हैं कि पितृदोष की समस्या है। हमने कुंडली के माध्यम से भी लक्षण देख लिए। अब पितृदोष के लक्षण जो है वास्तु के अनुसार भी समझते हैं कि किस प्रकार से आपके घर में जो है वास्तु दोष समझा जा सकता है। पितृदोष होने पर जो है आपके घर में आप सदैव देखेंगे सफाई नहीं रह पाएगी। आप जितनी मर्जी सफाई कर लीजिए, परंतु आपके घर में वो शांति का जो अनुभव होता है वो नहीं फील हो पाएगा। आपके घर में समय समय पर दुर्गंध की समस्या का समस्या आपको देखने को मिलेगी, यानी कि आपको समय समय पर जो है दुर्गंध आपके घर से थोड़ी थोड़ी भीनी भीनी आती हुई दिखाई देगी। इसके अलावा आपका जो टॉयलेट होगा, वॉशरूम होगा, वहाँ पर लाख कोशिश के बावजूद भी आपको वहाँ पर सफाई देखने को नहीं मिलेगी। पानी की प्रॉब्लम रहेगी, लीकेज रहेगा, बदबू आएगी। आप जब भी उस वॉशरूम में एंटर करेंगे तो आपको जो गंदगी एक तरीके से देखने को मिलेगी। आपको सफाई या चमचमाता हुआ वॉशरूम नहीं दिखेगा। आप भले वहाँ पर कितना भी इंटीरियर करा लें, आप कितनी भी वहाँ पर जो है चीज़ें रख लें या कितनी भी किसी भी प्रकार का आप साफ सफाई करके आप वहाँ पे फ्रेगनेंस डाल दें, परंतु आपको जो है वो समस्या वहाँ देखने को मिलेगी। आपके घर में सीलन का लगना बार बार, कलर जो है बार बार निकल जाना, पेंट का निकल जाना वास्तु दोष का मुख्य कारण माना जाता है। इसके अलावा आप अगर ध्यान देंगे तो आपके घर में जो है पितृ दोष की समस्या सबसे ज़्यादा, जब क्योंकि हमने राहु के बारे में अगर आपने मेरे वीडियोस देखे होंगे तो मैंने आपको बताया है कि काफ़ी इलेक्ट्रॉनिक सामान जब आपके घर में अधिकता हो जाती है, बहुत ज़्यादा जब ख़राब इलेक्ट्रॉनिक सामान जो होता है वो घर में पड़ा रहता है, यानी वो बिना काम के आपके घर में रहता है। आपने बहुत ज़्यादा पूजा का जो सामान होता है जो पुराना होता है, बहुत ज़्यादा पॉलीथीन्स में भर भर कर आपने कहीं समेट समेट कर रख दिया होता है, उससे भी जो है पितृदोष आपके घर में लगता है।
आप अगर देखेंगे कि आपके घर में अनाज जो होता है आप उसे साफ नहीं रखते हैं और उसमें कीड़े बार बार लगते हैं, तो ये भी आपकी जो है पितृदोष का ही कारण माना जाता है। इसके अलावा अब हम बात करेंगे, हमने सभी लक्षणों के बारे में बात कर ली। पितृदोष की समस्या जो है आप पूजा अर्चना कर कर भी जो है शांत कर सकते हैं, परंतु आप डेली ऐसे कौन से कार्य करें जिससे कि आपको धन हानि, क्योंकि धन बहुत ज़रूरी है जीवन में, मेडिकल खर्चों को रोकना ज़रूरी है, दुर्घटनाओं को रोकना ज़रूरी है, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है जीवन की आत्मा की शांति, यानी कि आपको आपके घर में ही जो है सबसे ज़्यादा सुख की प्राप्ति हो, यही जीवन का सबसे बड़ा सुख और आनंद माना जाता है। तो आप जो है जो डेली कपूर होता है, देसी कपूर होता है, आप इस पर जो है केवल आप आ, कपूर को अपने पूरे घर में जला सकते हैं। कपूर नहीं जला सकते हैं, कई बार वाइट पेंट होता है, जो है धुआं बहुत ज़्यादा उड़ता है, तो आप कांच की कटोरी में थोड़ा-थोड़ा कपूर जो है सभी दिशाओं में जहाँ-जहाँ आपको लगता है कि बच्चों का हाथ ना जाए या किसी की नज़र ना पड़े, वहाँ पर आप जो है थोड़ा-थोड़ा करके कपूर जगह-जगह पर रख दीजिए। स्पेशली आपको पति-पत्नी के बेडरूम में, बच्चों के रूम में, पूजा घर में और जो है आपको हॉल में ज़रूर रखना चाहिए, क्योंकि वहीं से जो है सबसे ज़्यादा हमारा उठना बैठना भी होता है और हमारी एनर्जीज भी जो है वहीं पर सबसे ज़्यादा देखने को मिलती हैं। इसके अलावा अगर घर में पितृदोष बन रहा है तो जातक को क्या करना चाहिए, अगर आपके दादाजी हैं, आपके परदादा या जिनकी जी तस्वीर आपके पास हो, आपके पिताजी हों या आपकी माताजी हों, तो अगर वो स्वर्गवासी हो चुके हैं तो घर की दक्षिण दीवार की पर आपको जो है स्वर्गीय परिजनों की फ़ोटो लगाकर उस पर सदैव जो है नए हार फूल जो होते हैं चढ़ाने चाहिए, पूजा करनी चाहिए और उनका आशीर्वाद जो है आपको प्राप्त करना चाहिए। ये कार्य भी कर लेते हैं तो उनके ही आशीर्वाद से आपका जो पुराना पितृदोष है वो समाप्त हो जाता है तथा उन्नति में आ रही जितनी भी बाधाएं हैं वो समाप्त होती हैं। इसके अलावा हमको जो है छोटे-छोटे कार्य करने चाहिए, जैसे मैंने अपने आप आपको पहले वीडियो में बताया था कि नमक जो होता है, समुद्री नमक, कृपया उस वीडियो को देखिए, तभी आपको पता लगेगा कि समुद्री नमक जो होता है वो किस प्रकार का होता है। जो हमें प्योर समुद्री नमक चाहिए, हमें टाटा सॉल्ट या जो दूसरा नमक होता है उसका प्रयोग नहीं करना है। आप वो जो प्योर समुद्री नमक होता है उसे अपने वॉशरूम में ज़रूर रखें कटोरी में डालकर, और उसे जो है 3 से 4 दिन के अंदर वहीं जो है आपका फ्लश होता है उसमें बहा दें। वहीं के पानी में आपको बहाना है, उसे बाथरूम से घर या बाहर नहीं लेकर आना है, या आप कटोरी को उठाकर जो है बाहर लाकर बहा रहे हैं तो वो नहीं करना है। आपने जो कटोरी अपने वॉशरूम में रखी है उसी को जो है आपको जो नमक है उसको आपको चेंज करना है, तो वहीं के फ्लश में जो है आपको नमक को डाल देना है। अब अगर आप श्राद्ध करने वाले साधारण कार्य करते हैं, जैसे श्राद्ध के समय पर आप एक ब्राह्मण को भोजन करा सकते हैं, भोजन सामग्री जितना आटा फल, गुड़, शक्कर, सब्जी और दक्षिणा को दान कर कर भी अपने पितृदोष की समस्या को कम कर सकते हैं, क्योंकि श्राद्ध पक्ष आ रहा है, इस समय पर ये कार्य करना बहुत ही शुभ माना जाता है। अब अगर किन्हीं वजहों से यहाँ पर मैं अगर धन की कमी हो या कई बार होता है हम नहीं कर पाते हैं पितरों के निमित्त कोई कार्य, तो आपको क्या करना चाहिए, पितरों का श्राद्ध करने में समर्थ ना हो पाने पर किसी भी पवित्र नदी में जो है आप उसके जल में काले तिल डालकर तर्पण करें। इससे भी पितृदोष की जो समस्या होती है उसका जो है अंत होता है। और ये बहुत सरल और बहुत सटीक उपाय है। आप चाहें तो आप यह उपाय कर कर देखें, आपको इसके बाद मन में सबसे बड़ी शांति का अनुभव होगा। आपको लगेगा कि आपको आपके पितरों का आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है। विद्वान ब्राह्मण को एक मुट्ठी काले तिल का दान करने मात्र से भी पितृ जो है प्रसन्न हो जाते हैं और आपके जीवन में आपको पितरों की कृपा प्राप्त होने लगती है। इसके अलावा आपको अगर ये कार्य करने में भी कठिनाई आ रही है, हम काले तिल किस नदी में बहाएं हमें नहीं पता है, कोई ब्राह्मण नहीं है हमारे घर के आसपास, तब आपको क्या करना है, अगर कोई भी कठिनाई आपको महसूस होती है तो पितरों को याद करके गाय को चारा या गाय को रोटी खिलाना पितरों को प्रसन्न करता है। सभी व्यक्तियों को अपने घर से एक रोटी दिन की एक गौ माता को ज़रूर दान करनी चाहिए। इससे उनके जीवन में कभी भी किसी भी प्रकार की हानि नहीं आती है। पितरों का आशीर्वाद इतना बड़ा आशीर्वाद माना गया है कि किसी भी समस्या से उनको कहीं से भी निकाल कर ला सकता है। तो ये कार्य आपको ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा ये कार्य भी ना कर पाए तो इसके अलावा क्या कार्य करें, तो इससे भी सरल एक उपाय आपको बता देते हैं कि सूर्यदेव, क्योंकि सूर्य दूषित होने पर या मंगल दूषित होने पर ही पितृदोष की समस्या कुंडली में देखने को मिलती है। तब आपको क्या करना है, सूर्यदेव को हाथ जोड़कर प्रार्थना करें। श्राद्ध में ज़रूर ये कार्य आपको करना चाहिए। पितरों को याद कर कर और उनसे कहें कि मैं धन और साधन ना होने के कारण पितरों का श्राद्ध करने में असमर्थ हूँ, इसलिए आप मेरे पितरों को पितरों को जो जो भी उनका मोक्ष होता है उन्हें प्राप्त करवाएं तथा मेरी भावना और मेरे प्राण, जो मेरा प्रेम है या मेरे जो प्राण से जितनी भी वायु उनके लिए निकल रही है, जो उन्हीं की देन है, उन्हीं का आशीर्वाद है, मैं उन्हें प्रणाम करता हूँ। कृपया करके आप मेरी उन भावनाओं को उनके, उन तक पहुँचा कर उनका आशीर्वाद मुझे दिलाएं। इसके अलावा आपको हनुमान जी की सेवा करनी चाहिए, क्योंकि हनुमान जी ऐसे देव हैं जो कि सूर्य समस्या होने पर, शनि समस्या होने पर, राहु केतु की समस्या होने पर, या क्योंकि मंगल दोष भी पितृदोष में शामिल किया जाता है, तो मंगल की समस्या होने पर भी श्री हनुमान जी की कृपा दृष्टि अगर आपके घर पर प्राप्त हो जाती है तो आपको किसी भी प्रकार का पितृदोष कभी नहीं सताता है। इसके अलावा इन 16 दिनों में अगर साल भर एक उपाय कर सकते हैं, बहुत आसान उपाय है, केवल घर पर ही करना है, तो मैं कहूँगी साल भर कर लीजिए। अगर नहीं कर सकते हैं तो इन 16 दिनों में तो आपको अपने पितरों को याद कर कर जो है एक मिट्टी का दीपक लेना है, तेल लगाना है, उसमें सूरजमुखी का यानी सनफ्लावर ऑयल का दीपक जलाना है आपको।
और उस दीपक को जो है आपको जहाँ भी आप पानी की व्यवस्था करते हैं, मटका है, एक्वागार्ड है, पानी अगर आप फिल्टर में रखते हैं, पानी अगर किसी आ, किसी भी बर्तन में रखते हैं, तो जहाँ पीने का पानी हो, इस बात का ध्यान है, जब पीने का पानी हो किचन में, उनके नाम का एक दीपक जो है उस जगह पर लगाकर उनका आशीर्वाद प्राप्त करें और अपने घर में सदैव तुलसी जी की स्थापना करके रखें। आपके जीवन में आपको पितृदोष की समस्या कभी भी नहीं सताएगी और आपके जीवन में आपको आपको पितरों का सदैव आशीर्वाद ही प्राप्त होगा। इसके अलावा कुंडली में अगर पितृदोष बन रहा है तब जातक को अपने घर में जो है अपने पितरों को याद करके अगरबत्ती ज़रूर लगानी चाहिए, जिससे कि उनके पितृदोष की समस्या का समाधान हो। पीपल के वृक्ष को सबसे पूजनीय माना गया है। पीपल के वृक्ष पर दोपहर के समय जल, पुष्प, चावल, दूध, गंगा जल, काले तिल चढ़ाकर भी आपके स्वर्गीय परिजनों का स्मरण कर कर उनका आशीर्वाद आप जो है इन सोलह दिनों में प्राप्त कर सकते हैं। शाम के समय दीप जलाकर आप जो है नाग स्तोत्र या महामृत्युंजय मंत्र का पाठ या रुद्र सूक्त का या पितृ स्तोत्र या नवग्रह स्तोत्र का पाठ कर कर भी अपने पितृ दोष की शांति को कर सकते हैं। प्रतिदिन इष्ट देवता या कुल देवता की पूजा करना आपके जीवन में आपको सभी दोषों से छुटकारा दिलाती है। कुल देवता यानी हम जिनके कुल में हमने जन्म लिया है वही हमारे रक्षक हैं। तो कोई भी कार्य करने से पहले अपने कुल देवता को सदैव याद करना चाहिए, उनके नाम का दान ज़रूर करना चाहिए और कुल देवता का अगर स्मरण करते हैं तो आपके जीवन में आपको कभी भी किसी कष्ट से नहीं जूझना पड़ता है। कुंडली में कोई भी दोष हो, आपको कुल देवता भी आपके रक्षक बनते हैं। कुंडली में पितृदोष होने पर गरीब कन्या का विवाह या किसी बीमार व्यक्ति की सहायता ज़रूर करनी चाहिए। घर के आसपास अगर कोई ऐसे व्यक्ति हो जो अपनी कन्या का विवाह करना चाहते हैं परंतु सामर्थ्य नहीं है, तो जितना आपसे बन सके कपड़े आप दे सकते हैं, गहने दे सकते हैं, कोई भी श्रृंगार का सामान दे सकते हैं, चाहे तो भोजन में अपनी तरफ से थोड़े से पैसे देकर जो है उस कन्या के विवाह में जो है सहायता कर सकते हैं। इससे भी आपके जीवन में आपको जो है पितृदोष की समस्या का समाधान प्राप्त होता है। यही जो चीज़ें हैं आपके जीवन में आपको मोक्ष की तरफ ले जाएंगी और आपकी आने वाली पीढ़ियों को जो है इस दोष का निवारण आप ही कर कर जाएंगी, यानी आपके आने वाली पीढ़ियों को जो है इस दोष की समस्या का जो है सामना नहीं करना पड़ेगा। विष्णु भगवान के मंत्रों का जाप या भागवत गीता का पाठ करने से भी पितरों को शांति मिलती है। इन सोलह दिनों पे आप ये ज़रूर कार्य करें। पढ़ नहीं सकते हैं तो केवल अपने घर में जो है सीडी या कैसेट चलाकर भी आप जो है आ, इन सोलह दिनों में पूजा पाठ या अध्यात्म का सहारा ले, ब्रह्मचर्य का पालन अगर कर सकते हैं तो ज़रूर करें, तो जिससे आपके जीवन में आपको जो है मंगल ही मंगल प्राप्त होगा। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज मैंने जितना भी वीडियो बनाया है आप सभी के प्रश्नों के मैंने सभी जवाबों का जवाब देने की कोशिश की है। आशा है वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। धन्यवाद दोस्तों।